ये बात एकदम साफ है, कि इन तीन शक्तियों के बलबूते पर ही इस अस्तितु का निर्मान हुआ है, वो जैसे हैं, वो अपनी जगा पर बने रहते हैं और वो गतिमान हैं, देवी कोई कण नहीं है, वो अस्तितु की इन तीन मूल शक्तियों को थाम कर रखने वाला आकाश ह इस धर्ती की जादातर संस्कृतियों ने स्त्री गुण को पूरी तरह से खो दिया है, आप देख रहे हैं ये दो सबसे हावी फैक्टर हैं, इसलिए आप देखेंगे स्त्री गुण के लिए कोई जगा नहीं है, सब कुछ पुरुष गुण के बारे में है। व्याख्या करने का मूल शब्द था री ये शब्द री है, जिसे स्रिष्टि का मूल या देवी मां खहते हैं। स्त्री का शब्देकर्थ है महिला, री शब्द का अर्थ है गति, संभावना या उर्जा। ये वो शब्द भी है, जिससे आर्य शब्द निकला है। आर्य यानि सभ्द ये संस्कृति ये प्रतिकात्मक रूप से ये कहना, कि जब पुरुष्गुन प्रभाव में होता है, तब ये जीतने वाली बात होती है। लेकिन तब जब स्त्रीगुन प्रभाव में आता है, तब ही एक सभिता बनती है। ये एक ऐसी संस्कृति है, जिसने स्त्रीगुन का बहुत गुनगान किया है। और साधी, ये एक ऐसी संस्कृति भी है, जहां स्त्रीगुन का घिनोना शोशन भी हुआ है। ये संस्कृती की बुनियाद स्थ्रीगुन के गुणगान में है लेकिन धीरे धीरे ये संस्कृती स्थ्रीगुन के शोषन में बदल गई अब सिर्ष्टी की रचना की बात है तो स्थ्रीगुन का जन माखिर हुआ कैसे? कहानी कुछ इस प्रकार है कि ऐसी शक्तियां जो स्रिष्टी के लिए हानिकारक थी जब वो बढ़ने लगी और पूरी स्रिष्टी के लिए खत्रा बन गई जो कि अभी भी एक शुरुवाती अवस्था में ही थी तो तीनों मुख्य भगवान आपस में मिले ब्रम्ह, विश्णू और महेश जो कि तीन अलग-अलग गुणों के प्रतीक है आधुनिक भौतिक विज्ञान की भाशा में हमेने इस तरह समझा सकते हैं प्रोटॉन, निूट्रॉन और अलेक्ट्रॉन ब्रम्ह, विश्णू और महेश इसी क्रम में आज, मौडर्न भौतिक विज्ञान की अनुसार ये बात एकदम साफ है कि इन तीन शक्तियों के बलबूते पर ही इस सस्तित्व का निर्मान हुआ है यानि प्रोटॉन, निूट्रॉन और अलेक्ट्रॉन इनका अपनी जगा पर बने रहने का कारण और इनके हमेशा गतिशील रहने का कारण ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि एक इलेक्ट्रिक चार्ज होता है जोकि इन तीनों शक्तियों के बाहर होता है तो उस इलेक्ट्रिक चार्ज या इलेक्ट्रो मैग्नेटिक चार्ज के बिना ये तीनों किसी गतिमान अवस्था में नहीं रह सकते इन तीनों की इस गतिशील हल्चल के बिना स्रिष्ठी नाम के कोई चीज ना होती विज्ञान के इसी आयाम को ये कहानी एक लोक कथा के रूप में बताना चारही है कि ये तीनों भगवान मिले और जब वो विनाशकारी शक्तियां बढ़ने लगी और वो नहीं जानते थे कि इनने कैसे हंडल किया जाए उनके अंदर ये तीन अद्भुद्गुन थे पर उन्होंने पाया कि ये तीन गुन काफी नहीं थे वे जान गए कि इन तीन गुनों के मिश्रण की आवशक्ता थी तो उन सभी ने एक लंबी सांस छोड़ी अपना सबसे अच्छा हिसा बाहर निकाला और ये तीन शक्तियां मिल गए या इन तीन शक्तियों की सांस मिलकर एक हो गई और ऐसे बना स्थ्री गुन या स्थ्री प्रकृति या देवी तो जिन कहानियों की हम बात करेंगे वो जो इस संस्कृति का आधार बनाती है वो असल में भौतिक विज्ञान ही है जिसे बड़ी सुंदर्ता से एक लोक कथा की तरह एक साकार रूप में कहा गया है और ये वही मूलभूत शक्तियां हैं जिनसे ये स्रिष्टी बनी है ये शक्ति जिसे हम कहते हैं देवी देवी शब्द दिव से आया है दिव यानी आकाश तो देवी कोई कण नहीं है वो अस्तित्व की इन तीन मूल शक्तियों को थाम कर रखने वाला आकाश है वो उर्जा जिससे एक अनू चलता है वही उर्जा है जिससे ब्रम्हंड चलता है ये वही उर्जा है जो हर चीजस को यानी सृष्टी में हर चीजस को संभव बनाती है और इस उर्जा को हमेशा स्त्री गुण के रूप में पहचाना गया है मैं चाता हूँ कि आप ये समझ लें ये बात नारित्व के गुणगान की है नारी की नहीं? क्योंकि नारी में भी नर होता है, है न? ये स्त्री गुण की बात है स्त्री होने की नहीं? एक स्त्री होना केवल शरीर की बात है, स्त्री गुन का होना शरीर की बात नहीं है, ये उससे कहीं बढ़कर है, जब जिन्दा रहना ही सबसे बड़ा मुद्दा हो, तो स्वभाविक है, पुरुष गुन दुनिया पर राज करेगा, जब भरन पोशन अच्छे से चल रहा होता है, सिर्फ तभी स्त्री गुन बाहर आता है, जब समाज में भरन पोशन का ख्याल रखा जा चुका होता है, सिर्फ तभी स्त्रीगुन की बारी आती है, पर दुरभागे से दुनिया में एक बड़ी त्रासधी हो रही है, वो ये की, हालांकि दुनिया में कम से कम 50% पुपडी होना, फिर एक घर का होना, फिर एक महल होना, अब Bentley, अब Mercedes का होना, या जो भी है, रहन सहन के लक्षों को और आगे से आगे बढ़ाया जा रहा है, लोग अपने रहन सहन को मुश्किल से मुश्किल बनाते जा रहे हैं, बहुत से लोगों को अपने जीवन में ये सा पूरी तरह से एक अलग ही स्तरका है, जब तक आप भरन पोशन को अपने जीवन का सबसे महत्वपून हिस्सा समझेंगे, स्वभाविक रूप से पुरुष गुन राज करेगा, यही कारण है कि आज दुनिया में पैसा सबसे हावी पहलू बन गया है, पैसा सिर्व भरन प पूर्ण नहीं होगा, महिलाएं उपर आ सकती हैं, पर उपर आने के प्रक्रिया में वो स्तरी गुन रहने के बजाए और मरदानी होती जा रही है, यह दुनिया के लिए एक बड़ी मुसीबत है अगर स्तरी अत्व, अगर स्तरी गुन को दबाया गया होता तो हो सकता है वह बहुत कम समय लगेगा, इसमें बहुत लंबा समय लग जाएगा, हम इस समय दुनिया में उस और बढ़ रहे हैं क्योंकि पैसे या अर्थ शास्तर का राज चल रहा है, जैसे जैसे तकनीक और पैसा जादा से जादा प्रभावी होते जाएंगे, आप देख रहे हैं आज य इस सारी चीजें जीवन के बारीक पहलू प्रभाव में होंगे, दुनिया में उतने ही महत्वपून होंगे, जितने की तकनीक और अर्थ शास्तर हैं, सिर्फ तभी स्त्री के लिए एक समान भूमिका निभाने की गुंजाईश है, नहीं तो महिलाएं पुरुषों जैसा व इनाशकारी सोच है, जो कि आज लोगों के दिमाग में घुश चुकी है, कि आज अगर आप एक मर्द की तरह होंगी, तभी आप सफलो सकती हैं, तो अगर हमें इस आयाम को जानना है, समझना है, यानि अपने अंदर के स्त्री गुन को, या अगर हमें अस्तित्व में व्या आप स्त्री गुन के आयाम की खोजबीन करनी है, तो हमें एक खास तरह से होना होगा, नहीं तो आप स्त्री गुन से चुक जाएंगे, दुनिया की जादा तर संस्कृतियां स्त्री गुन से पूरी तरह से चुक गई हैं, वह महिलाएं हो सकती हैं, लेकिन स्त्री गुन स्त्रीगुन पूरे जोश में घटित नहीं हो रहा है क्योंकि जादा तर संस्कृतियां जीत हासिल करने से विक्सित हुई हैं जीवन को हमेशा जीत के रूप में उपलब्धी के रूप में देखा गया है कभी समावेश के रूप में नहीं सिर्फ ऐसी संस्कृति में सिर्फ ऐसी जगा पर सिर्फ एक इंसान के भीतर जो जीवन को समावेश के रूप में देखता है उस व्यक्ति के अंदर स्त्रीगुन पूरे प्रवाह में व्यक्त होता है वो जो जीवन को एक उपलब्धी के रूप में देखता है वो जो जीवन को जीत की तरह देखता है वो स्त्रीगुन को नहीं जान पाएगा